स्वेमुक्त अरब अमिरात के उपराश्पती, परधान मंत्री और रक्षा मंत्री, तथा दुबाई के शासक, His Highness Sheikh Mohammed bin Rashid al-Maktum, अबुधाबी की विवराज, तथा युएई के ससस्त्र से नाव के उप सर्वोच्च कमांडर, His Highness Sheikh Mohammed bin Jayad al-Nahayan, Mahamahim Rastadhyaksh, Tashanadhyaksh, तथा आंतराष्टिय संगठनों के प्रमुक, राज परिवारों के सम्मानिय सदसेगर्ण, फ्रेंड फ्रम दे मीडिया, देवियों और सज्जनों, नमश्कार, गुडड़े, आपने बहुत गर्म जोसी से मेरा स्वागत किया, बॉर्ल गवर्मेंट सभीज के इस छटे समस्करण में, मुझे मुक्य अतिती का, और भारत को सन्मानिय अतिती देश का सम्मान दिया, यह मेरे लिए ही नहीं, भारत के सवासो करोड लोगों के लिए, गर्व और बहुत ही प्रसंदता का विश्य है, और इसके लिए मैं आपका रुदय से धन्यवाद देता हूँ, प्रदान मंत्री के रूप में, पहले भी कई बार मैं खाडिक छेत्र की यात्रा कर चुका हूँ, 2015 के बाद मैं दूसरी बार UAE आया हूँ, जब भी यहां आता हूँ, मुझे एक खास अपनापन मैसूस होता है, करीब 12 लाख अप्रवासी भारतियों को दुबई में उनके घर से दूर एक घर मिला है, और UAE में 33 लाख अप्रवासी भारतियों को अपनापन मिला है, इसके लिए भारत, UAE और दुबई का कृतग्या है, आपका कृतग्या है, मैं आपको और सभी दुबई वासियों को, अमिरातियों को, भारत वासियों के और से धन्यवाद और शुक्कामनाई देता हूँ, फ्रेंट्स, विकास के लिए टेखनोलोजी के इस्तवाल में दुबई अपने आप में एक बेमिसाल है, यहां रेगिस्तान की रेट को सुनहरी समरुद्धि में बदला गया है, एक मेरे कल और चमतकार को साकार किया है, आज के दुबई में आकास की उन्चाईयों तक पहुंचते वैभों के पीछे और बविश की कलपना के पीछे एक बीजन है और संकल्प भी है, उसके पीछे टेक्नोलोजी इनोवेशन और एंटरप्राइज है, इसकी जलग मैंने कुछ देर पहले मुजियम अब दे फ्यूचर में भी देखी, यही ने टेक्नोलोजी में सफल प्रवगों को लैब तक सिमित नहीं रहने दिया है, उसका जीवन में उप्योग हो, इसका जीता जाकता उदारण मुझे माजदार में देखने को मिला। दुबई फ्यूचर एक्सेलेटर द्वारा टेक्नोलोजी का प्रशासन के खेत्रों में इंक्यूबेशन और ऐसे अनेक प्रयास भविश्य का पुर्वानुमान करते हैं। इन प्रयासों की उर्जा उनके डाइनिमिजम के बारे में केवल सुनने से व्यक्ति प्रभावित हो सकता है। लेकिन रूबरू देखने से एक नई प्रेणा मिलती है, नई उर्जा मिलती है। यह सब देखते हुए उचीत ही है कि वर्ल गवर्मेंट समीट दुबई में आयोज़त होता है और टेक्नोलोजी एंड डेवलप्मेंट विशे पर यह विशिस्त समागम इस समीट के अंतरगत हो रहा है। प्रेंट्स पृत्वी पर मानव की यात्रा में विकास के हर छोटे बड़े मुकाम पर टेक्नोलोजी की छाप है। लगवग 200 साल पहले विश्व की लगवग एक बिलियन आबादी का 94% हिस्सा गरीबी में रहता था। आज हाला की विश्व की जनसंग्या साद बिलियन यानि साद गुने से भी जादा है। लेकिन इस आबादी का करिब 9.5 प्रतिसत ही गरीबी में है। 200 साल पहले हमारी आउसत उम्र तीस साल से भी कम थी। अब यह सत्तर वर्ष यानि सबा दो गुना से भी जादा है। पिछले मात्र 25 वर्षों में भारत में माताओं की मृत्युदर यानि maternal mortality गटकर एक पिहाई हो गई हैं। और दुनिया भर में लगभग आधी stem cells और regeneration technique जैसी वज्यानिक उपलब्द्यों ने कठीन बिमारियों के इलाज का ही नहीं बलकि अंग भंग के भी उपचार का रास्ता दिखाया है। मौसम के पुर्वानुमान से किसान अपनी फसल बचा और बढ़ा सकता है। लाखों करोडों को disaster management के जरिये बचाया जा सकता है। हो सकता है कि बविश में टेकनलोजी हमें भूकम जैसी आपदाओं का पुर्वानुमान भी संभव कराएं। संख्षेप में टेकनलोजी ने मानव के अस्तित्व को ही प्रभावित किया है। टेकनलोजी ने quality of life को एक उंचे धरातल पर पहुँचाने में बहुत बड़ी भूमिक आनिवाई है। विकास का एक पहलू यह भी है कि पाशान यूग से अउद्योगिक करांती के सफर में हजारों लाखों साल गुजर गए है। उसके बाद संचार करांती तक सिर्फ 200 वर्षों का समय लगा और वहां से डिजिटल करांती तक का फासला कुछ ही सालों में तै हो गया। अब टेक्नोलोजी विचार की गती से बदल रही है। फ्रेंट्स टेक्नोलोजी की सुलपता और उसके प्रसार ने आम आदमी का ससक्तिकर्ण किया है। और इस एमपावर्मेंट को मिनिमम गवर्मेंट मैक्सिमम गवर्नेंस से और उस रह को एक बढ़ावा मिला है। इगवर्नेंस का इफेक्टिव, एफिसेंट, इजी, एमपावर और इक्विटेबल का पहला अक्षर है। प्रेंट्स, दो हजार वर्स से भी पहले भारत के एक महान चिंतक और स्ट्रेटेजिस्ट काउटिल्य ने अर्थ सहस्त्र की रचना करी। अन्य विश्वों के अलावा उन्होंने प्रशाशन की जिम्मेदारी बताई। और उन्होंने कहा, राग्यों ही ब्रतम उत्थानम, यानि सरकार को, शासक को विकास के लिए ब्रत लेना चाहिए। मेरे विचार से सरकार की एक बड़ी भूमिका यह सुनिश्चित करना है कि टेकनोलोजी की ताकत का उप्योग जन जन के विकास के लिए हो और इस से नागरिक सुविदाओं में गती और सुलबता आए। मेरा यह भी मानना है कि टेकनोलोजी में प्रगती से उत्पन परिवर्तनों और चुनोतियों के प्रती भी सरकारों को सजग रहना चाहिए ताकि टेकनोलोजी का उप्योग रचनात्मग बना रहे है। टक्नोलोजी वो तोफ़ा है जिसके यूजर मैन्यूवल में नैतिक मुल्यों का जिक्रन नहीं होता है इसलिए मनुश्य प्रगति के साजों सामान को कभी-कभी बिनाश और विद्वंश का साधन बना लेता है साइबर स्पेस का रेडिकलाइजेशन के लिए इस्तमाल कुछ लोगों द्वारा टेक्नोलोजी के दुर्प्योग का उधारन है तमाम तरक्य के बावजूद दुनिया से गरीबी और कुपोशन खत्मा नहीं हुए है लेकिन दूसरी ओर धन, समय और संसाधन का बड़ा हिस्सा मिसाइलों और बमों की ख्षमता बढ़ाने में लग रहा है हमें सचेत रहना होगा कि हम टेक्नोलोजी को विकास का साधन बनाएं बिनास का कतई नहीं टेक्नोलोजी मनुष्य की नयसरगी सामर्थ को बढ़ाएं उसे गटाएं नहीं प्रेंट्स कभी कभी ऐसे लगता है कि मानव टेक्नोलोजी को प्रकूती के पर विजे का ही नहीं उससे संगर्ष का साधन बनाने की बूल कर रहा है इसकी कीमत बहुत भारी है मानवता के भविश्य के लिए हमें प्रकूती के साथ संगर्ष नहीं सहजीवन का रास्ता चाहिए भारत ने योग जैसी समगर्ष और संतुली जीवन पद्दती से स्वास्त और प्रकूती के साथ सहजीवन का रास्ता दिखाया है आज के समय में इस रास्ते पर छे महतपून कदम है छे आर रिड्यूस रियूज रिसाइकल रिकवर रिडिजाइन रिमैनुफेक्चर यह कदम हमें जिस मंजिल तक पहुँचाएंगे वह होगी रिजोईज याने आनन्द प्रेंट्स मनुष्य के अस्तित्व का असल उद्देश सिर्फ सम्रुद्दी नहीं है बलकि संतोष और आनन्द की प्राप्ति है भारत में पुरातन काल से माननेता है संतोष परमधनम यानी संतोष सर्वोच्च संपत्ति है समग्रता, संतुलन और संतोष आनन के लिए अनिवारिय शर्ते है यौर हाइनेस आपने मिनिस्ट्री अब हैपिनेस और मिनिस्ट्री अब फ्यूचर का गठन करने में मनुष्य के अस्तित्व के असल आंत्रिक उद्देश को एक दम सही पहचाना है प्रेंट्स बारत में हजारों साल पहले सिर्फ दर्शन सास्त्र के ही नहीं बलकि विज्ञान और प्रद्योगी के भी अनेक स्वने मद्या लिखे गए चाहे वह शुन्य की परिकल्पना हो या पाई की गणना दसमलव प्रानाली हो या एरेबिक नुमरल्स की उत्पत्ती मेटलर्जी हो या डायमेंशनल रेखा गणित हो बटे वाली इते हो या विश्वस्तरिय जहां जो का निर्माण हो ये उपलब्दियां और आर्यभट, पिंगल, ब्रम्बंगुप्त, सुसरूत, चरक जैसे गणितग्यों और वज्ञानिकों के कितने ही योगदान सिर्फ भारत के लिए ही नहीं सबके विकास के लिए उपलब्द है फ्रेंट्स, आज के भारत के सामने जो चुनोतियां है, गरीबी, बेरोजगारी, आवास, सिख्षा, प्राकुर्टिक आपदा है उनके उपर वीजय केवल सबके विकास से ही संबव है इसलिए मेरी सरकार का मूल मंत्र है सबका साथ, सबका विकास इस लक्ष के लिए टेकनोलोजी के उपयोग से हम समावेश सी विकास प्रशाशन में पारदर सीता, सभी वर्गों, विशेशकर, महिलाओं का ससक्तिकरण और सामान्य नागरिकों की नीती निर्मान में भागिदारी बढ़ रहे हैं हर भारतिय को एक बायोमेट्रिक लिंग और यूनिक आइडेंटिटी नंबर देने का आधार कारकम दुनिया में अपने प्रकार का सबसे बड़ा कारकम है इस यूनिक डिजिटल आइडेंटिटी को बैंक खातों और उपभोगताओं के मुबाइल से जोड़ कर 400 से अधिक सरकारी योजनाओं के बेनिफिट को डायरेक्ली ट्रांसफर किया जा रहा है इस से 56,000 करोड रुपे याने की 8 बिलियन डॉलर से अधिक की राशिय का दुरुपयोग रोकना संबव हो सका है भारत में डिजिटल पेइमेंट और लेस कैश का रिवालुशन हो रहा है टेक्नोलोजी के प्रवोग से पूरे भारत में एक कर एक कर व्यवस्ता यानि GST संबव हो सकी है गवर्मेंट, E-market, GEM की पहल से छोटे से छोटा व्यपारी सरकार को अपना सामान बेज सकता है इसे शुरू हुए कुछी समय हुआ है और अब तक लगबग साढ़े चार हजार करोड रुपे के ट्रांजिक्शन्स जेम के माध्यम से हुए है स्टार्ट अप इंडिया द्वारा हम भारत में इनोवेशन के लिए एक पूरा एकोसिस्टिम तैयार कर रहे हैं पिछले दो वर्षों में बारत एक प्रमुख स्टार्ट अप नेशन बन गया है हैकेथोंस में युवाओं की बढ़ती भागीदारी ने नए और सफल प्रोजेक्श को जन्म दिया है भारत की जन्संख्या का 65-35 से भी अधिक हिस्सा 35 वर्ष से भी कम उमर का है उनमें इनोवेशन को बढ़ावा देकर और इसके लिए अंतर राष्टिय साजेदारियों से हम न्यू इंडिया के सपने को साकार करना चाहते हैं सन 2022 तक किसानों की आए को दूओ गुना करने के हमारे लग्ष के मद्दे नजर टेक्नोलोजी के प्रयोग के दो उधारन देना चाहूंगा पहला सोईल हेल्थ कार्ड सोईल हेल्थ कार्ड से किसानों को मिट्टी के बारे में उसकी शहद के बारे में जानकारी और दूसरा क्रिश्शी मंडियों का पॉर्टल जिससे 36,000 करोड रुपया का व्यापार हो रहा है आशा वरकर, कॉम्यूनिटी हेल्थ वरकर्स को टैप्स और टेनिंग दी जा रही है वेक्सिनेशन का पूरा डेटा गाउं, सहर, खेत्रों, राष्ट्ये स्तर पर उपलब्त कराने का कारकम और रियल टाइम इंफर्मेशन का कारकम हमने शुरू किया है इससे उन कर्मचारियों का वेक्सिन शिडूल के अनुसार एलेट मिल जाता है और वेक्सिन मिस नहीं होता दूसरा बहुत ही सस्ते में उपलब्त रोटा वाइरस वेक्सिन का निर्मान ये डेवलपिंग कंट्रीज के लिए बहुत ही महत्वपूर है फ्रेंक्स भारतिय दर्शन में सूर्य का सारी स्रुष्टी में केंद्रिय महत्व है सूर्य आत्मा जगस्थच अर्थाथ हमने सन 2022 तक 100 गीगावर्ट सौर उर्जा समेथ 175 गीगावर्ट रिजीवबल एनर्जिक शमता का लक्षर रखा है पिछले तीन वर्षों में हम 62 गीगावर्ट का आंकड़ा पार कर चुके है International Solar Alliance की पहल से भारत ने अन्य देशों के साथ मिलकर ऐसा प्रयास सुरू किया है जिससे सौर उर्जा का लाप कम साधन संपन देशों को भी मिल सके केवल सरकार द्वारा 28 करोड LED बल्बों के वित्रण से पिछले तीन साल में न सिर्फ 15,000 करोड रुपे से अधिक की बचत हुई है बलकि साड़े साथ गीगावाट बिजली भी बची है यही नहीं 30 मिलियन टर्न कार्बन डायकशाइड भी कम पैदा हुई है मुझे लगता है कि अगली टेकनलोजी करांती सोलार एनर्जी के स्टोरेज से जुड़ी होगी संतुलीत और सस्टेनेबल विकास के लिए इस प्रकार के स्टोरेज के महत्र को देखते हुए सभी स्टेक होल्डर्स को सम्मिलित प्रयास करना चाहिए फ्रेंट्स पिछले बहिने भारत के सेटलाइट लॉंच प्रोग्राम ने सेंचुरी बढाई है स्पेस के ख्षेत्र में हमारी उपलब्दियों की लागत दुनिया के मुकाबले कई गुना कम है भारत का मार्स आर्बिटल मिशन होली वूर्ड फिल्म की आउसत किमत से भी कम में काम्याब हुआ है अगर टैक्सी करके आप अपने शहर में ही गुमते हैं तो प्रती किलोमिटर टैक्सी का किराया दस रुपिय से जादा होगा पर मार्स मिशन की लागत प्रती किलोमिटर सिर्फ साथ रुपिय की रही है स्पेस टेक्नोलोजी की सहायता से मचलियों का कैच दो से पांच गुना तक बड़ा है और इसमें लगने वाले समय में भी 30 से 70 प्रतीशत तक की कमी आई है सरकार की प्रमूख रोजगार योजनाओं से बने दो करोड से भी अधीक सांबूदाइक एसेट्स की जियो टैगिंग से सारी जरूरी जानकारी इकट्टी हो रही है सेटलाइट इमेजिंग द्वारा सभी मंत्राले अपने रिसोर्सिश की मैपिंग कर रहे है इसमें हमें ग्राउन लेवल पर जरूरतों की जानकारी मिलती है और उसके अनुसार हम योजना और प्रोजेक्ट बना पाते हैं फ्रेंट्स देश पे चल रहें इन्फास्टेकर और दूसरे डेवलप्मेंटल कारेगम की मैं खुद हर महीने वीडियो कांफरनस द्वारा सभीक्षा करता हूँ इसमें सभी संबंदित राज्यों और केंद्र सरकार के मंत्राले जूडते हैं इस समिक्षा का नाम है प्रगती जिसका आर्थ होता है प्रोग्रेस 40-40 साल के रुके हुए प्रोजेक्ट पर भी इस मोनिटरिंग से बहुती सकारात्मक असर पैदा हुआ है फाइलों पर रुके हुए बिरोक्रेटिक मुद्दे बाचीत के जरिये सुलज जाते हैं और सबका ये एसाज भी है कि प्रोजेक्ट पर निगाह है हमारे डेवलप्मेंटल प्रयासों का लक्षा है कि भारत ने इंडस्ट्रियल डिवर्शन का मोका तो खो दिया था पर अब हम टेक्नोलोजी के कटिंगेज खेत्र में एक्सलेंसी नहीं लीडर्शिप को प्राप्त करें मैनुफेक्टिंग और आइटी के अलावा बिग डेटा अनालिक्स, साइबर फिजिक्स, नेनो टेक्नोलोजी, आर्टिफिशल इंटलिजेंस, साइबर सिकुरिटी, क्लाउट टेक्नोलोजी, एडवांस जी आइस, आदी पर हम विशेज ध्यान दे रहे हैं इसके साथ ही एडवांस एनरजी स्टोरेज, रिन्यूबल एनरजी, नेक्स जनरेशन जिनोमिक्स, पर भी हम काफी जोर लगा रहे हैं हमारा प्रयास है इन छेत्रों में उपलब्या यह सुनिशित करेगी कि सवा सो करोर भारतियों का यानि मानवता के छट्थे हिस्थे का समग्र विकास, पूरे विश्व के विकास में एक महत्वपूर्ण योगदान करें यानि सारा विच्व एक परिवार है यह भारत का दर्शन रहा है सबका साथ सबका विकास हम अपने विदेश सहयोग पर भी लागू करते हैं इंडियन टेक्निकल एन एकोनोमिक कोपरेशन कारेकम के अंतरगत हंडेड़न सिक्स्टी से अधिक देशों में क्यापसिटिक बिल्लिंग हो या विकास सीर और अल्पविक्सी देशों में इंफास्टेक्ट निर्मान भारत यह सहयोग उनकी जरुरतों के अनुसार करता है तराक्षेत्रों में भी पहुंच रहे हैं सवर उर्जा के अनुभव को साजा करने से भारत में प्रसिक्षित आफ्रीकी सोलर मामाच के द्वारा आफ्रीका में घर रोशन हुए हैं पिछले साल भारत ने साउथ एश्या उपगर जोड़ा इससे हमारी अंत्रीक शमताओं के सुपरणाम हमारे पडोसी देशों को उपहार स्वरूप उपलब्द होंगे प्रेंट्स हम इंटर कनेक्टेड इंटर लिंक और इंटर डिपेंडेंट संसार में जी रहे हैं बहुत हद तक हमारी समस्याएं अविभाज्य हैं और उनके समाधान भी यह तैह है कि आने वाले दश्यकों में विश्व के सामने जो समस्याएं आएगी उनका हम मिलकर निकालना होगा और इसमें टेक्नलोजी की बड़ी भूमी का रहेगी यह अभी तैह है कि अगर एक 20 वी सदी एशिया की सताब्दी होनी है तो वर्ल्ल गवर्मेंट समीट जैसे मंचों पर अनुभवों को बांटना और भी महत्पपुन हो जाता है हम आपसी सहयोग से दो तिन छेत्रों में टेक्नलोजी के इस्तमाल से सबके विकांस के लिए काम करने के रास्ते खोजें तो हमारा समवात और भी सार्थक हो जाएगा और मेरी दुर्ष्टे से एक खेत्र है लॉंग डिस्टेंस ऑनलाइन एजुकेशन के जरिये शिक्षाकरांती जिससे दूर दराज के इदाकों में गरीब से गरीब बच्चे भी अच्छे से अच्छी शिक्षा प्राप्त सके दूसरा शार उड़्जा के प्रयोग और स्टोरेज टेक्नलोजी का विकास और तीसरा प्रकृती के प्रती समग्र संतुलित और सहजीवन का नजरिया और चौथी बार योग जैसी पद्दती से जीवन में संतुलन और शांती का आवान फ्रेंट्स मैं आपके माद्यम से पूरे विश्व को निमंतर देता हूँ कि आईए हम मिलकर विज्ञान प्रद्योगी की और शासन को मानव के सुनरे बविश्व से और भी नद्दीक से जोड़े आईए हम एक जूड होकर टेक्नोलोजी का इस्तमाल सद्यों से चले आ रहे विपन्नता और सोशन को खत्म करने के लिए करें आईए हम तमसो मा जोतिर गमाएं यानि हम अंदकार से प्रकास की और जाएं हजारों साल पुरानी इस भारतिय प्रार्थना के आदर्श को प्राप्त करें मुझे आशा है कि इस उद्देश के संदर्व में समीच में प्रवद्योगी के विकास प्रशासन और विश्व के भविश्य पर विश्त्रूत गहन और उप्योगी चर्चा होगी आप से समवात का यह अवसर प्रदान किया गया इसके लिए मैं एक बार फिर बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं शुक्रन जजिलन नमस्कार